नॉक नॉक, क्या हुआ? नहीं हुआ क्वेश्चन, नहीं समझ में आ रहा कि इस क्वेश्चन में क्या करना है, कैसे करना है। तो मेरे वीर जवानों ध्यान रखिएगा, अगर आप इस प्रकार के क्वेश्चंस को करना चाहते हैं तो सबसे मेन बात कि आपकी कैलकुलेशन बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपको टेबल्स याद होनी चाहिए, आपको स्क्वायर क्यूब याद होने चाहिए। तो बताते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या होने वाला है। अगर आप ट्राई करना चाहते हैं तो करिए, वरना बंदा हाजिर है। मैं आपको क्वेश्चन बताता हूं कि इसमें हमको क्या करना है, किस प्रकार कैलकुलेशन करनी है। सबसे पहली बात, यहां पे 90% क्वेश्चंस में क्या होता है, जो ये आपकी छोटी संख्या है, छोटी संख्या में कैलकुलेशन करके, यानी स्मॉल नंबर में कैलकुलेशन करके आपका बड़ा नंबर आता है, ये हमेशा ध्यान रखिएगा। ओके, तो बच्चा यहां पे देखिए, तो इस क्वेश्चन में क्या होगा कि अगर मैं, अगर बच्चा मैं 3 से 18 में भाग दे दूं, तो जब मैं 18 में बच्चा 3 से भाग दूंगा तो कितना निकल के आएगा 6, और फिर 12 में इसका गुणा कर दूं तो बेटा 12 छिक्के कितना हो जाएगा 72। उम्मीद करता हूं सारे बच्चों को समझ में आ गया, 12 छिक्के 72। अब बच्चा उसी प्रकार यहां क्या आएगा, तो यहां पे मेरे को कौन सा नंबर पुट करना चाहिए। अगर मैं यहां पे 3 पुट कर दूं बी, तो बेटा इसमें भाग दूंगा, 3 से किसमें भाग दूंगा, 24 में भाग दूंगा, तो 24 में जब 3 से भाग दूंगा तो बेटा 8, और 8 का गुणा करूंगा किसके साथ, 14 के साथ, तो बच्चा कितना आएगा 112, यानी यहां पे क्या आएगा 3, यानी बेटा 3 इज द राइट आंसर। और बच्चा अगर आप चाहते हैं इसी तरह अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की तैयारी करना अपने एग्जाम्स के लिए, तो बच्चा ये है आपके सामने टाइम टेबल। सभी बच्चे इस टाइम टेबल में क्लास में जुड़ जाया करो, आपके लिए ये सभी क्लासेस फ्री हैं, ध्यान रखना, ये सभी क्लासेस आपके लिए बच्चा क्या है, फ्री है, फ्री, ये बात ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो आज की इस इवेंट में इतना ही। सभी देशभक्तों को जय हिंद, जय भारत, जय एग्जामपुर।